हेलो दोस्तों, HemuPranju kitchen में आज आपका फिर से स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं यूनिक तरीके की दाल ढोकली। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर tuar daal लिया है और tori लिया है। पहले हम दाल बनाएँगे। तो यहाँ पर tuar daal है, आप इसे arahar की दाल भी कह सकते हैं। tori को हमने वॉश कर, छील करके वॉश कर लिया था। अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। कोशिश करिएगा बारीक कट करने की। तो इधर हमारी tori जो है वो कट चुकी थी, तो इसे हम एक बॉल में निकाल लेते हैं। अब इसे हम एक बार फिर से वॉश करेंगे। अब इधर हम जो है दाल को भी धुल लेते हैं। तो हमारी दाल धुल गई यहाँ पर। तो हमने यहाँ डेढ़ ग्लास के लगभग पानी ऐड किया है। अब इसमें हम जो tori कट करके रखे थे धुल के, उसे भी हम ऐड कर देंगे। और हल्दी, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, टेस्ट से थोड़ा कम भी रख सकते हैं। अब हम इसे प्रेशर लगाने के लिए रख देंगे, पक जाएगा। अब इधर हमारा जो है पैन गरम हो गया था, तो हमने इसमें ऑयल डाल करके जीरा चटकाया और प्याज का तड़का लगाया। रेड चिली फ्लेक्स ऐड किया, आप चाहे तो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम मसाले तैयार कर रहे हैं फीलिंग के लिए, क्योंकि हमें Stuffed Dal Dhokli बनानी है। तो यहाँ पर हमने धनिया पाउडर, गरम मसाले और टेस्ट के अकॉर्डिंग हल्का सा नमक ऐड किया है। अब यहीं पर हम आलू ऐड कर देते हैं। हमने आलू बॉईल करके रखा था। अब इसे भी मिक्स कर लेंगे सभी मसालों के साथ। जब हमारी आलू अच्छे से भुन गई तो यहीं पर हम ऐड करते हैं बारीक कटे हुए paneer के कुछ टुकड़े। अब इसे भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। हम यहाँ पर लाइट मसाले ही तैयार कर रहे हैं, बहुत हैवी मसाले नहीं हैं। और नमक भी, दाल में भी नमक था तो इसमें हमने टेस्ट से थोड़ा सा कम ही मसालों को और नमक को ऐड किया है।
तो हमारे मसाले तैयार हो गए। अब हम आटे गूंद लेते हैं और आटों से छोटी छोटी लोइयाँ बना करके पूरी तैयार करेंगे। हमें बिल्कुल छोटी साइज़ की पूरी तैयार करनी है। तो इधर हमारी सारी लोइयाँ जो हैं तैयार हो गई। अब हम इसे बेल लेते हैं। तो हमें कुछ ऐसे ही छोटी छोटी साइज़ में बेलनी है। बहुत बड़ी साइज़ नहीं रखनी है और बहुत मोटी भी इसकी जो है थिकनेस इतनी ही रहनी चाहिए। अब हम यहाँ पर जो मसाले तैयार किए थे उसको फिल करेंगे। तो हमने बीच में रख के इसे फोल्ड किया इसको। कुछ इस तरह से इसे फोल्ड करना है। तो इसी तरह हम बाकी के पूरियों का भी शेप दे करके तैयार कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर कुछ प्लेन भी बना लेते हैं। कभी-कभी बच्चों को प्लेन भी पसंद आता है। तो यहाँ पर हमने बिना मसालों के प्लेन भी तैयार किए हैं। तो देखिए हमारा सारा ढोकली तैयार हो गया है। इसमें कुछ प्लेन भी है और कुछ मसाले वाले हैं। इधर हमारा दाल भी पक के तैयार हो चुका था। अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं। tori अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। बहुत अच्छे से पक चुके हैं दाल और tori दोनों। अब हम इसे फिर से गैस पर रख देंगे और इसमें हमने ऐड किया एक चम्मच के लगभग सांभर मसाला। अब यहाँ दाल में हमारे बॉयल आने लगा है तो हम इसमें ढोकली को भी डाल देंगे। अब हम इसे धीरे धीरे करके चलाएँगे, नहीं तो हमारी जो ढोकली का शेप है वो बिगड़ जाएगा। तो देखिए हमारी जो ढोकली है अच्छे से बॉईल होने लगी है दाल के साथ।
तो हमारा दाल ढोकली जो है वो बहुत अच्छे से पक गया है, बहुत जल्दी पक जाता है। पाँच मिनट से भी कम ही टाइम लगता है इसे उबलने में, अगर दाल बहुत अच्छे से उबलता हुआ हो तो दो तीन मिनट में ही पक जाता है। अब हम इसे तड़का लगा लेते हैं। यहाँ पर हमने घी ऐड किया तड़का पैन में। अब हम इसमें ऐड करेंगे जीरा। आप राई भी ऐड कर सकते हैं, हींग और रेड chilli powder. तो इधर हमने तड़का लगा लिया है इसमें। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो देखिए हमारी जो है दाल ढोकली बनके tasty tasty तैयार हो गई है। खाने में बहुत ही tasty है और देखने में भी बहुत अच्छी लग रही है और हेल्थ के लिए तो बहुत ही अच्छा है। Stuffed dal dhokli आप भी इस तरह से ज़रूर बनाएँ। खाने में बहुत ही tasty, यम्मी और healthy भी है। Stuffed dal dhokli आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें। धन्यवाद।